Hello friends, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल excel मुकुल में। मेरा नाम है दोस्तों Mukul Jain. दोस्तों आज का टॉपिक है कि टू वे vlookup कैसे यूज़ करते हैं excel में, आज हम लोग ये सीखेंगे। तो उसके लिए मैंने ये एक छोटा सा एग्जांपल लिया हुआ है। यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो एक टेबल है जिसमें कुछ आइटम्स लिखे हुए हैं और यहाँ पे आपके मंथ दिए गए हुए हैं, जनवरी, फरवरी, मार्च, इस तरीके से। तो होता क्या है, यहाँ पे मैं कोई भी आइटम और मंथ सेलेक्ट करता हूँ इस वाले टेबल में, तो उसकी जो सेल है वो यहाँ पे निकल के आ जाती है। जैसे अभी मैंने फ़िलहाल एप्पल यहाँ पे लिया हुआ है, मार्च में जो इसकी सेल हुई है फाइव नाइन फाइव फोर हुई है और ये सेल आपको यहाँ पे दिख दिख रही होगी हाईलाइट होके। तो ये डायनामिकली हाईलाइट हो रही है। जैसे मैं कोई भी मंथ अगर यहाँ पे चेंज करूँगा, जैसे मैंने मई कर दिया तो ये मई में पहुँच जाएगा सीधे सीधे। अगर मैं एप्पल के जगह यहाँ पे कोई भी जैसे ऑरेंजेस यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा तो यहाँ पे ऑरेंजेस पे अपने आप यहाँ पे सेल्स आपकी निकल के आ जाएगी और वो हाईलाइट भी होने लगेगी। तो ये कैसे करेंगे excel में, आज हम लोग यही सीखेंगे। दोस्तों अगर आपको इस तरीके की वीडियो पसंद आती है तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको वो वाली वीडियोस जो अभी आएंगी और vlookup की अच्छी अच्छी तो वो आपको मिलती रहे। और अगर आप फेसबुक पे हैं तो हमारा पेज फॉलो कर लीजिए excelwithmukul का। आप लोग वीडियो तो देख लेते हो लेकिन सब्सक्राइब और फॉलो नहीं करते हो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब और फॉलो कीजिए। तो आगे चलते हैं वीडियो में। तो उसके लिए मैंने किया क्या हुआ है, यहाँ पे एक टेबल पहले से यहाँ पे ली हुई है और अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले हमारा काम होगा ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट करने का, क्योंकि आपने देखा होगा मैं ड्रॉप डाउन लिस्ट पे जाके सेलेक्ट कर रहा था। तो ड्रॉप डाउन लिस्ट कैसे क्रिएट की जाती है, सबसे पहले आप लोग डेटा में जाओगे, यहाँ पे डेटा वैलिडेशन आपको मिलेगा, यहाँ पे चले जाओगे और यहाँ पे सिंपल सा एक ऑप्शन होगा लिस्ट, इसको सिलेक्ट कर लोगे, ये बटन दिखाई देगा अप एरो का, इसको क्लिक करोगे तो आइटम के लिए हमें करनी है, यहाँ पे बस केवल आइटम आपको सिलेक्ट कर लेना है और फिर ओके कर देना है। तो ये आपकी ड्रॉप डाउन लिस्ट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगी, बिल्कुल सिंपल है। आगे फिर मंथ के लिए करना है ऐसे ही, कैसे करेंगे, यहाँ पे पहले क्लिक करना है मंथ के बगल में, उसके बाद फिर डेटा वैलिडेशन में जाना है, फिर हमें लिस्ट में जाना है, फिर ये बटन मिलेगा और यहाँ पे मंथ ऐसे सेलेक्ट कर लेना है, ओके। तो अब देखोगे आप लोग ड्रॉप डाउन लिस्ट आ गई हमारी और यहाँ पे आप मंथ भी सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मैंने फिर से अप्रैल कर लिया, एप्पल में अप्रैल की जो सेल है वो है वन थ्री फोर एट, वो यहाँ पे फैच करके लानी है। तो अब यहाँ पे हम लोग two way V lookup use करेंगे, क्योंकि यहाँ पे एक वैल्यू नहीं है, यहाँ पे दो वैल्यू है। यहाँ पे दो वैल्यू को यूज़ करते हुए आपको vlookup लगाना है। तो इसके लिए हमें एक छोटा सा फंक्शन सीखना पड़ेगा पहले, मैच। अब मैच क्या होता है, तो मैच समझने के लिए मैं थोड़ा सा इसको एडिट कर देता हूँ जिसको आपको पूरा समझ में आए। तो यहाँ पे मैंने ये थोड़ा सा एडिट कर दिया है और इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ।
यहाँ पे मैं वन टू ये नंबरिंग थोड़ी सी कर देता हूँ क्योंकि आपको पूरा समझ में आएगा। ये आप ड्रैग कर दोगे तो इस तरीके से आपका ये नंबर इंक्रीज़ हो जाएगा। मैं जो समझाना चाहता हूँ, देखिए मैच क्या करेगा, डायनामिकली हमें एक नंबर रिटर्न करेगा। क्या नंबर रिटर्न करेगा, जैसे मैंने मान लीजिए अप्रैल लिखा है ना, ये कॉलम नंबर पहले अगर आपको याद हो तो हम लोग स्टैटिक देते थे, फोर कॉलम चाहिए, फाइव कॉलम चाहिए, लेकिन नहीं, अब हम लोग स्टैटिक नहीं देंगे, अब हम लोग डायनामिकली पता करेंगे कि वो कौन सा हमारा कॉलम है, कौन सा कॉलम हमसे पूछ रहा है फैच करने के लिए। तो उसी के लिए मैंने यहाँ पे one two three four five six seven लिख रखा है आपको समझाने के लिए। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ हो गया है, यहाँ पे वन लिखना था मुझे, क्योंकि अगर आप देखोगे तो यहाँ से स्टार्ट हो रही है टेबल। थोड़ा सा इसको मैं एडिट कर लेता हूँ, ये नौ हो जाएगा और यहाँ पे अब ठीक है। तो अब ये जो अप्रैल है वो इस टेबल में कौन से कॉलम पे आ रहा है, तो फिफ्थ कॉलम पे आ रहा है। तो यहाँ पे हम लोग यही फैच करेंगे कि कौन से कॉलम पे आ रहा है, उसी के लिए हम लोग यहाँ पे मैच यूज़ करेंगे। अब मैच यूज़ कैसे करते हैं वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले लिखोगे आप मैच, ब्रैकेट ऑन करोगे, लुकअप वैल्यू कह रहा है दोस्तों, तो हमें किस चीज़ की वैल्यू लुकअप करानी है, अप्रैल हमें पता करना है, हमें मंथ पता करना है कौन से कॉलम पे आ रहा है, तो हम लोगों ने मंथ सेलेक्ट कर लिया है यहाँ पे। उसके बाद लुकअप एरे, एरे मतलब रेंज, किस रेंज में है वो, तो इस रेंज में हमें पता करना है। उसके बाद कॉमन जैसे ही आप लगाओगे वैसे ही मैच टाइप पूछेगा, तो जैसे पहले vlookup के लिए देते थे इसमें भी वैसे ही करना है, ज़ीरो देना है हमें एग्जैक्ट मैच के लिए, और ब्रैकेट ऑफ करके जैसे ही आप एंटर कर दोगे तो ये बता देगा कि ये जो अप्रैल है भैया हमारा, ये हमारा फिफ्थ कॉलम पे है, इस टेबल में हमारा ये फिफ्थ कॉलम पे है हमारा। और जैसे ही आप कोई भी मंथ अगर आप चेंज करते हो तो वो वहाँ पे आपको निकाल के दे देगा। तो अब हमें ये चीज़ यूज़ करनी है vlookup के अंदर, तो करते हैं equal to VLOOKUP bracket on. सबसे पहले लुकअप वैल्यू, लुकअप वैल्यू हो जाएगी आपकी एप्पल, इसी की वैल्यू हमें लुकअप करनी है इस टेबल में, कॉमा टेबल हमारी ये वाली हो जाएगी, सिंपल आप टेबल सेलेक्ट कर लोगे, कुछ नहीं है इसमें, कॉमा। अब यहाँ पे कॉलम इंडेक्स नंबर मांग रहा है दोस्तों, तो कॉलम इंडेक्स नंबर में आप क्या करोगे, आप मैच से आप कॉलम यहाँ पे निकालोगे कौन सा कॉलम हमें चाहिए, तो हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे मैच, ब्रैकेट ऑन करेंगे। लुकअप वैल्यू में वही सेम फॉर्मूला जो पहले हमने यूज़ किया था, फैब का हमें चाहिए, लुकअप एरे कौन सी होनी चाहिए, इस वाली रेंज में हमें पता करनी है, लुकअप एरे का मतलब ये है, कॉमा। अब यहाँ पे हमें एग्जैक्ट मैच चाहिए तो ज़ीरो, ब्रैकेट ऑफ। ये कॉलम इंडेक्स नंबर के लिए इतना बड़ा फॉर्मूला हो गया है ये मैच वाला। उसके बाद रेंज लुकअप मतलब किस तरीके का मैच है हमारा एग्जैक्ट, तो आप यहाँ पे फॉल्स या ज़ीरो लिख सकते हो। मैंने यहाँ पे ज़ीरो लिख दिया है, ब्रैकेट ऑफ किया और एंटर कर दिया। सेवनटीन फोर सिक्स टू ये हमारे पास नंबर आ चुका है। इसका फॉर्मेट आपको चेंज करना है तो आप फॉर्मेट प्रिंटर से चेंज कर सकते हो। उसके बाद जैसे ही आप सेट करोगे, जैसे मैंने यहाँ पे लेमन किया और यहाँ पे मैंने मार्च कर लिया, तो एट थ्री सेवन सेवन एक बार देख लेते सही आ रहा है। लेमन मार्च eight three seven seven match हो रहा है। अब एक आखिरी काम बचा है इसको हाईलाइट कराने का। इसको हाईलाइट कैसे कराते हैं, तो पिछली जो टेबल थी उसमें ये जो आ रहा है हमारा वो एक कलर से आ रहा है। अब हम कोई और कलर रखेंगे, जैसे येलो रख लिया और मतलब ऑरेंज वही है, और हमने रेड रख लिया, इस तरीके का हम लोग कोई कलर रख लेंगे। तो कैसे करेंगे इसको, सबसे पहले आपको यहाँ पे इस वाली रेंज में आपको यहाँ पे नंबर यहाँ पे मैच कराना है। तो ये मैंने रेंज पूरी सेलेक्ट कर ली है, यहाँ पे C two two C three two H ten. उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे conditional formatting में जाएंगे, न्यू रूल पे जाएंगे और use a formula to determine इस पे चले जाएंगे यहाँ पे दोस्तों। अब करना क्या है, यहाँ पे, यहाँ पे आप इक्वल का साइन लगाओगे, एक्टिव सेल का यहाँ पे आपको नेम लिखना है। एक्टिव सेल है हमारी सी थ्री, तो यहाँ पे आप लिख दोगे सी थ्री और इक्वल का साइन लगा के ये वाली सेल आप सेलेक्ट कर लोगे। बस केवल ये करना है। और उसका फॉर्मेट यहाँ पे जो भी आपको रखना है वैसा आप रख सकते हो। जैसे फिल्म में मैंने कर दिया यहाँ पे येलो, फॉन्ट अगर आपको चेंज करना है फॉन्ट चेंज कर लो, तो फॉन्ट, फॉन्ट रहने देते हैं, बोल्ड कर देते हैं फॉन्ट को और ओके कर देते हैं। और यहाँ पे फिर से आपको ओके करना है। तो आप देखोगे यहाँ पे वो नंबर हाईलाइट होने लगा। इसकी भी फॉर्मेटिंग थोड़ी सही कर देते हैं। तो अब आप जैसे ही यहाँ पे सेलेक्ट करोगे एप्पल, और यहाँ पे जैसे सेलेक्ट करोगे कोई भी आप, जैसे एप्पल की जगह कुछ और कर लेते हैं अभी फ़िलहाल हम लोग यहाँ पे पाइनएप्पल कर लेते हैं। तो ये देखिए पाइनएप्पल की यहाँ पे सेल आ गई और ये हाईलाइट होने लगी। तो इसमें अब तीन चीज़ें यूज़ हुई हैं। एक तो आपका डेटा वैलिडेशन यूज़ हुआ है, vlookup यूज़ हुआ है, मैच यूज़ हुआ है और conditional formatting. ये चार चीज़ें यूज़ करके हमने ये पूरा किया। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए इस तरीके की वीडियो देखने के लिए, और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें अगर ऐसी वीडियो आपको पसंद आती है, अगर आपको चाहिए तो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, गुड बाय, बाय बाय।